तो यार इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप netflix को यूज़ कर सकते हैं अपने pc में। तो यहाँ जो मैं दो तरीके बताने वाला हूँ उसमें से पहला जो है वो windows के लिए है और दूसरा जो है वो सभी ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए है, चाहे आप कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करते हो। तो पहले जो तरीका है उसमें आपको सिंपली ऐप डाउनलोड करनी होगी netflix की, और ये मैं कोई थर्ड पार्टी वेबसाइट से डाउनलोड करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से डाउनलोड करने के लिए बोल रहा हूँ, जो कि बिल्कुल ही सिक्योर्ड है। तो माइक्रोसॉफ्ट स्टोर जो है वहाँ पे आप साइन इन कर लीजिएगा। अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट की आईडी है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट वगैरह वगैरह आप यूज़ करते हैं तो आपके पास आईडी होगी ही, तो उससे आप साइन इन कर लीजिएगा माइक्रोसॉफ्ट स्टोर में, और वहाँ से आप कोई भी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप इनकी वेबसाइट पर भी जाके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो वेबसाइट के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ पे भी आप जा सकते हैं। तो अरे यहाँ से आप ऐसे कर सकते हैं, windows में डाउनलोड सिर्फ windows के लिए है, अदर में भी अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट यूज़ करते हैं, अगर आप मैक ओएस में भी ऑफिस को यूज़ करते हैं तो वहाँ भी आप चाहे तो यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास आईडी है माइक्रोसॉफ्ट की तो आप यूज़ कर सकते हैं। और ये जो दूसरा तरीका है ये सभी के लिए है, सबके लिए, और ये जो है वो बेस्ट तरीका है, मैं बता रहा हूँ। ये netflix की एक वेबसाइट है, आप वहाँ जाके विजिट कर सकते हो और वहाँ आप साइन इन कर लीजिएगा netflix की अपनी आईडी से। आपने सब्सक्रिप्शन नहीं रखा होगा netflix का तो वहाँ पे जाके आप साइन इन कर सकते हैं और वहाँ अपने शोज़ फेवरेट जो भी है वहाँ से देख सकते हैं। netflix के ओरिजिनल वेबसाइट की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, यहाँ से आप जा सकते हैं, या फिर आप गूगल पे सर्च कर लीजिएगा netflix डॉट कॉम, तो उससे भी आ जाएगी उनकी ओरिजिनल वेबसाइट टॉप पे ही। तो यहाँ जो है ओरिजिनल वेबसाइट ये सही ब्राउजर्स में चल जाती है, सही में आपको चल जाती है और बहुत ही बढ़िया तरीके से चलती है, कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये जो ऐप थी जो मैंने अभी आपको बताई, अगर आप ऐप में ज़्यादा यूज़ करना चाहते हैं तो ऐप जो है वो क्रैश हो जाती है कई बार इनकी, ठीक है, प्रॉब्लम है थोड़ी बहुत वहाँ पे। लेकिन वेबसाइट जो है वो प्रॉपरली वर्क कर रही है एकदम बढ़िया तरीके से। तो मैं यहाँ netflix यूज़ नहीं करता हूँ इसलिए मेरे पास आईडी नहीं है, तो मैं आपको वेबसाइट में साइन इन करके नहीं दिखा रहा हूँ। लेकिन उम्मीद है आपको पता चल गया होगा आप कैसे अपने pc में netflix को यूज़ कर सकते हैं। तो यार उम्मीद है आपको पता चल गया होगा कि कैसे आप netflix ऐप या उनकी वेबसाइट को कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो यार अगर आपके पास netflix आईडी है, आप netflix यूज़ करते हैं, तो आपको साइन इन करना netflix में अच्छे से आता ही होगा कि कैसे आप अपनी आईडी से साइन इन कर सकते हैं। तो यार उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ आ गई होगी। तो अच्छी लगे तो लाइक करना, दूसरों के साथ शेयर करना और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर देना। तो आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे मिलूंगा अपनी अगले video में, तो तब तक के लिए बाय बाय।
अगर आपने पहले से ही इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन किया हुआ है तो इस मैसेज को इग्नोर करें, लेकिन अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और एक बात, बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।